हाई गाईज वेलकम बेक टू माई चैनल आज ना मैं आपको एक एसी क्यूट सी चीज बताने वाली हूँ जो कि आपको बहुत ही पसंद आएकी ठीक है तो वो मैं बता ही देती हूँ हमारे घर में एक प्यासा मतलब चीरिया का बच्चे आया है वो ना कहीं जो मतलब बड़े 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 पीड होते है ना उससे घीर गया होगा तो वो आ गया तो ना मैंने ले लिया और अपने जो तुलसी का जो गंबला है ना उसमें रख दिया गाईज तो मैं आपको बता देती हूँ कि वो कहा है वैसे गाईज आपना मेरी चैनल को लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब किजिएगा यही हूँ कि 20 के लाइक कर देना और मेना हर संडे डालूंगी प्लीज गाईज आपना मेरी चैनल को लाइक कर देना 20 के लाइक तो अगले संडे में वीडियो डालूंगी ओके गाईज तो मैं बता देती हूँ आपको वो कहां पे है गाईज तो वो नब बहार पे है तो चलो मैं भी आपको दिखा देती हूँ ये देखो गाईज ये छोटा सा बच्चा है मैंने तो जूम कर रखा है ना इसलिए बड़ा दिखता है ये देखो छोटा सा बच्चा है कर देखो गाईज इतना प्या है ये बच्चा है यह के लिया पिचेग देखो गाइस इस वे ना उड़ना है लकिन इस आता नही है गाइस जो यह चलंग मारके नीचे गिर गया था नहीं बाद में यह वापस हमारे घार पे आ गया देखो इससे ना उड़ना है लेकिन यह नहीं उड़ पाया लेकिन आपी एड़ना है झाया उड़ना में झाया गया ग्रहक माँ जड़ना खांफ नहीं एड़ना है आटी आसना है इससे नहीं एससे दो खेग्रीव दो एकिन अमें आटी तो ए्थ थाह आपको वो प्यारा सा बच्चा के सा लगा और वेसे तो हाँ वो ना ऐसे मतलब जो गमला था तुर्जी का उसमें से ऐसे छलंग मार के नीचे गीर गया वापस मैंने बोला था कि वो आ गया वैसे ना बहुत ही अच्छा क्यूट सा था वैसे अभी ना उसकी माँ भी उसके पास मतलब खाना खिला के आई है खिला रही आई नहीं है ठीके गाइस तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज गा लाइक और शेर और सस्क्राइब कीजिए तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थेंक्स फोर वाचिंग